Hello friends, welcome to Xmart Study 2.0 YouTube channel. तो साथियों, आज gk gs के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस इस क्लास में करेंगे, जो कि आपके सभी एग्जाम्स के लिए, जैसे कि upsssc pet exam, इसके अलावा UP police, UPSI, Bihar police, Bihar SSC, Bihar SI, सभी एग्जाम्स के लिए, एसएससी का कोई भी एग्जाम हो, रेलवे का कोई भी एग्जाम हो, सभी एग्जाम्स के लिए ये क्लास आपके लिए महत्वपूर्ण होने वाला है। तो शुरू से लेकर अंत तक देखना है आपको, कहीं भी कोई भी क्वेश्चन स्किप नहीं करना है। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं क्वेश्चंस। आप सभी साथी क्लास को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और क्लास पसंद आए तो अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना। आप में से कोई भी साथी नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए पहला क्वेश्चन है, आयन मंडल की ऊंचाई कितने से कितने किलोमीटर के मध्य होती है? तो साथियों देखिए, आयन मंडल की ऊंचाई के बारे में आपसे पूछा है कि कितने से कितने किलोमीटर के मध्य होती है। तो याद रखिएगा 60 किलोमीटर से लेकर 640 किलोमीटर तक आयन मंडल का क्षेत्र होता है। याद रखना, option number B correct answer हो जाएगा। ठीक है, आयन मंडल की जो ऊंचाई है वो 60 किलोमीटर से लेकर 640 किलोमीटर तक है। नेक्स्ट है, चंद्रमा पर स्थित शांति सागर के नाम से किसे जाना जाता है, अर्थात वास्तव में शांति सागर क्या है? तो देखिए चंद्रमा पर स्थित ये शांति सागर, आपने सुना होगा इसके बारे में, ये क्या है? तो धूल का मैदान। राइट आएगा option number C. Le Figaro नामक समाचार पत्र का संबंध निम्न में से किस स्थान से है? तो देखिए ली फिगारो नामक समाचार पत्र कहाँ से जारी होता है? तो देखिए इसका करेक्ट होगा पेरिस, ऑप्शन नंबर बी। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। नेक्स्ट है, लोहार वंश के संस्थापक निम्न में से कौन थे? तो ध्यान से देखिएगा, लोहार वंश के संस्थापक कौन थे? तो संग्राम राज। राइट है साथियों, option number C Sangram Raj. Next है, नासा ने कब घोषणा की थी कि ब्रह्मांड की आयु 13.7 अरब वर्ष है? 11 फरवरी आपको सन बताना है ईयर। तो याद रखिए नासा जो कि अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी का नाम है, इन्होंने 11 फरवरी 2013 को 2013 को यह घोषणा की थी कि ब्रह्मांड की आयु जो है वो 13.7 अरब वर्ष है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी 2013। कौन सी पंचवर्षीय योजना पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी? तो देखिए राइट आंसर होगा साथियों द्वितीय पंचवर्षीय योजना, जिसका कार्यकाल था 1956 से 1961। इसका मॉडल जो है वो पीसी महालनोबिस ने तैयार किया था। निम्न में से किस नदी को दक्षिण भारत की गंगा के नाम से जाना जाता है? तो राइट होगा साथियों ऑप्शन नंबर डी कावेरी नदी को। अगला है, रजत क्रांति का संबंध निम्न में से किस क्षेत्र से है? तो देखिए रजत क्रांति यानी सिल्वर सिल्वर इसको हम बोल सकते हैं या चांदी, है ना, तो रजत को ही सिल्वर चांदी बोला जाता है। तो रजत क्रांति का संबंध है, याद रखिए, अंडा उत्पादन से, एग प्रोडक्शन। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर सी अंडा उत्पादन। चोल काल में किसके उपासकों को नैसार कहा जाता था?
काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ध्यान से देखिए, चोल काल में किसके उपासकों को नैसार कहा जाता था? तो शिव जी के। राइट है ऑप्शन नंबर बी, शिव के। निम्न में से किस स्थान को पवन चक्कियों की भूमि कहा जाता है? तो साथियों देखिए, पवन चक्कियों की भूमि के नाम से किसे जाना जाता है? तो नीदरलैंड को, ऑप्शन नंबर डी। जयप्रकाश नारायण द्वारा किस वर्ष सर्वोदय योजना की प्रस्तुति की गई थी या प्रस्तुति की गई थी? तो जयप्रकाश नारायण द्वारा किस वर्ष सर्वोदय योजना की प्रस्तुति की गई थी? तो याद रखिए राइट आंसर होगा 1950 में, ऑप्शन नंबर बी, वर्ष 1950। वित्त आयोग का प्रथम अध्यक्ष निम्न में से कौन था? तो देखिए वित्त आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो K C Neogy, option number D. किस देश की राजधानी का नाम फुनाफुटी है? आपको बताना यह है कि इनमें से वो कौन सा देश है जिसकी राजधानी का नाम फुनाफुटी है। तो करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर सी, तुवालू। साथियों तुवालू एक देश है जिसकी राजधानी का नाम है फुनाफुटी। अगला, हवाला क्या है? तो देखिए हवाला क्या है, राइट आएगा ऑप्शन नंबर बी, विदेशी मुद्रा विनिमय का अवैध कारोबार, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। किसने कहा है कि मराठों का उदय आकस्मिक अग्निकांड की भांति हुआ? तो इस कथन को कहा था ग्रांट डफ ने, option number A. Next question है, पानीपत के तृतीय युद्ध में मारे जाने वाले दो महत्वपूर्ण सैन्य सरदार कौन-कौन थे? तो पानीपत का तृतीय युद्ध यानी तीसरा युद्ध जो कि 1761 ईस्वी में हुआ था अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच में, तो इसमें मारे जाने वाले दो महत्वपूर्ण सैन्य सरदार कौन-कौन थे? तो देखिए एक तो विश्वास राव और दूसरे सदाशिव राव भाऊ। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, रंजीत सिंह ने सुप्रसिद्ध कोहिनूर हीरा प्राप्त किया था किससे? तो देखिए महाराजा रंजीत सिंह ने सुप्रसिद्ध कोहिनूर हीरा किससे प्राप्त किया था? तो शाह शुजा से, ऑप्शन नंबर ए। <coughs> अगला है, महाराष्ट्र में विठोबा या विट्ठल जो कि विष्णु का ही एक नाम है, आंदोलन का केंद्र कहाँ था? तो देखिए महाराष्ट्र में विठोबा या विट्ठल आंदोलन का केंद्र कहाँ पर था? तो पंढरपुर में। करेक्ट आएगा option number A Pandharpur. Next है, डुप्ले के बाद पांडिचेरी का गवर्नर कौन बना था? तो देखिए डुप्ले के बाद पांडिचेरी का गवर्नर बने थे Godeheu, option number A Godeheu. Faizi निम्नलिखित में से किसके दरबार में रहा? तो फैजी किसके दरबार में रहते थे? तो अकबर के, ऑप्शन नंबर डी अकबर। किसने अपने आप को खलीफा घोषित किया था? तो देखिए साथियों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मुबारक शाह खिलजी ने अपने आप को खलीफा घोषित किया था, याद रखना। अगला है, जब्ती प्रणाली किसकी उपज थी? तो देखिए जब्ती प्रणाली को किसने शुरू किया था? तो करेक्ट आएगा शेर शाह सूरी ने, option number C correct answer है। त्रिरत्न सिद्धांत, सम्यक धारणा, सम्यक चरित्र और सम्यक ज्ञान, ये जिस धर्म की महिमा है वह कौन सा है, यानी किस धर्म के त्रिरत्न है ये? तो राइट आएगा ऑप्शन नंबर सी जैन धर्म के। हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति कैसी थी? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों, ध्यान से देखिए, हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति कैसी थी? तो उचित समतावादी, राइट आएगा ऑप्शन नंबर ए।
अमरकोट या उमरकोट के राजा बीरसाल के महल में किस मुगल बादशाह का जन्म हुआ था? तो ध्यान से देखिएगा साथियों, अमरकोट या उमरकोट के राजा बीरसाल के महल में किस मुगल बादशाह का जन्म हुआ था? तो राइट आएगा ऑप्शन नंबर सी, अकबर का। माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ के रचनाकार कौन है? तो देखिए माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ के रचनाकार हैं Mahatma Gandhi ji, option number A. Next है, प्राचीन भारत में निष्क के नाम से किसको जाना जाता था? तो याद रखिएगा, प्राचीन भारत में निष्क के नाम से जाना जाता था स्वर्ण आभूषण को, सोने के आभूषणों को। इंडियाज इज फॉर सेल नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? तो राइट आएगा ऑप्शन नंबर सी, जेबी कृपलानी के द्वारा। ऊर्जा संरक्षण अधिनियम कब से प्रभावी हुआ है? तो साथियों देखिए, ऊर्जा संरक्षण अधिनियम 2001 से प्रभावी हुआ है, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। भारत एवं पाकिस्तान के मध्य चलने वाली समझौता एक्सप्रेस जो कि अभी बंद हो गई है, ये चलती थी किसके किसके बीच? तो करेक्ट आएगा अटारी से लाहौर के बीच, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, पोटावार निम्न में से किस देश में स्थित है? तो पोटावार का पठार जो है ये पाकिस्तान में है, ऑप्शन नंबर डी पाकिस्तान। मृत सागर में उच्च लवणता का कारण क्या है? तो ध्यान से देखिएगा साथियों, मृत सागर में उच्च लवणता का कारण क्या है? तो बाष्पीकरण का उच्चतम दर, ऑप्शन नंबर डी। दहाड़ता चालीसा क्या है? तो देखिए दहाड़ता चालीसा दक्षिणी गोलार्ध में 40 डिग्री अक्षांश के आसपास चलने वाली तेज हवा है, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, शिकार के लिए हारपून का प्रयोग कौन सी जनजाति करती है? तो देखिए शिकार के लिए हारपून का प्रयोग करने वाली जनजाति कौन सी है? तो याद रखिएगा करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर ए, एस्कीमो जनजाति, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन पश्चिम एशिया का सर्वाधिक नगरीकृत देश है? तो ध्यान से देखिए पश्चिम एशिया का सर्वाधिक नगरीकृत देश कौन सा है? तो करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी, कुवैत। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे व्यस्त और महत्वपूर्ण अंतस्थलीय जलमार्ग कौन सा है? तो देखिएगा विश्व का सबसे व्यस्त और महत्वपूर्ण अंतस्थलीय जलमार्ग कौन सा है? तो करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी, उत्तरी अमेरिका का महान झील मार्ग, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, आइसोबाथ रेखाएं क्या प्रदर्शित करती हैं? तो साथियों ये भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए आइसोबाथ रेखाएं जो होती हैं वो समुद्र तल के समान गहराई वाले क्षेत्र को प्रदर्शित करती हैं। चाय के निर्यात में भारत को किस देश से कड़ी प्रतिस्पर्धा का सामना करना पड़ रहा है? तो याद रखिएगा श्रीलंका से। जिस तरह भारत चाय का निर्यात करता है, श्रीलंका भी चाय का निर्यात करता है। निम्नलिखित में से कौन सी चट्टान है जो जैविक चट्टानों के अंतर्गत आती है? तो देखिए इनमें से कौन सा चट्टान है जो जैविक चट्टान के अंतर्गत आता है? तो कोयला, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। अगला है, गंभीर सागर या मैदान का सर्वाधिक विस्तार किस महासागर में पाया जाता है? तो साथियों राइट होगा ऑप्शन नंबर ए, प्रशांत महासागर में।
पृथ्वी के भ्रमण की गति कितनी है? तो ध्यान से देखिएगा, पृथ्वी के भ्रमण की गति कितनी है? तो देखिए करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर ए 27 किलोमीटर पर मिनट लगभग, है ना। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह सूर्य और पृथ्वी दोनों से सर्वाधिक दूरी पर स्थित है? तो साथियों कौन सा ग्रह है जो सूर्य और पृथ्वी दोनों से सर्वाधिक दूरी पर स्थित है? तो देखिए करेक्ट होगा Neptune, option number C correct answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा कोबाल्ट उत्पादक देश कौन सा है? तो याद रखिएगा विश्व का सबसे बड़ा कोबाल्ट उत्पादक देश कौन सा है? तो जायरे, ऑप्शन नंबर एक करेक्ट होगा, जायरे, जिसका नया नाम है आधुनिक कांगो गणराज्य, याद रखना। विश्व की सबसे लंबी सड़क कौन सी है? तो देखिए विश्व की सबसे लंबी सड़क है पेन अमेरिकन महामार्ग, ऑप्शन नंबर बी। विश्व में प्रथम बार व्यवस्थित जनगणना का श्रेय किस देश को है? यानी सबसे पहले व्यवस्थित जनगणना किस देश ने कराया था? तो राइट होगा ऑप्शन नंबर बी स्वीडन ने। अगला है, निम्नलिखित में से किस नगर को एड्रियाटिक की रानी कहा जाता है? तो एड्रियाटिक की रानी किस शहर को कहा जाता है? तो याद रखिए करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए वेनिस को। नेक्स्ट है, हेरिंग पॉन्ड के नाम से किसको जाना जाता है? तो हेरिंग पॉन्ड के नाम से जाना जाता है कौन सा महासागर? तो अटलांटिक महासागर, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित में से किस देश में निकेल का सबसे अधिक उत्पादन होता है? तो साथियों देखिए निकेल का सबसे अधिक उत्पादन किस देश में होता है? तो कनाडा में, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा निम्न दुर्बल वर्गों को शिक्षा संबंधी सुरक्षा प्रदान की गई है? तो राइट आंसर होगा अनुच्छेद 46 में, ऑप्शन नंबर बी। अगला है, राज्यों में पुनर्गठन संबंधी विधेयक को संसद में प्रस्तुत करने से पूर्व किसकी सहमति प्राप्त करना आवश्यक है? तो याद रखिए राज्यों में पुनर्गठन संबंधी विधेयक को संसद में प्रस्तुत करने से पूर्व किसकी सहमति प्राप्त करना आवश्यक है? तो करेक्ट होगा राष्ट्रपति की, option number C correct answer हो जाएगा। ये साथियों 50 क्वेश्चंस थे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट थे, खासतौर पे अभी आपके upsssc pet का एग्जाम के लिए, UPSI, UP police, Bihar police, Bihar SI, BSSC, इसके अलावा एमपी पुलिस, एमपी पीसीएस, पटवारी, इसके अलावा साथियों राजस्थान पुलिस, दिल्ली पुलिस, सभी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण थे, एसएससी के सभी एग्जाम्स के लिए। तो क्लास को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। आप में से कोई भी साथी नए हैं चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए आपको क्लास कैसा लगा है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।